तो हेई गाईज कैसे हो आप सभी लोग वेलकम बेक टो अनदर रियल क्रिकेट 24 वीडियो जहां पे आज हम लोग खेलने वाले हैं इंडिया वर्सीस अबगानिस्तान का सेकंड टी 20 आइमेट जैसा कि आप सभी लोगों को पता ही होगा कि हम लोग लास्ट में जब गानिस्ता तो सही होगा वाव टोस जित गया मैं और पहली बेटिंग लेने वाला हूँ क्यूंकि हमसे चेज ना हो रहा है बाई चलो भाई मेच स्टार्ट हो चुका है पहली बोल इसी सिंगल पहली बोल पर रोहिद भाई के लिए सायर डबल मिल सकता है नाइस गुलाटी मारी सो डब है यह मेच लेंग लेट सी गाइज कोहली बाई कुछ ना करेंगे वैजी लिप लिप मार देंगे चेसट्राय क्रेट से ना करेंगे और क्या करएंगे रिस्क है तो इस्क है देख लो है यह आँ पे रिस्क लिया और चोकाप पढ़ गया फदलना और है और एक कहीट spoke बीड या कोहली भाई जब तक है तब तक हम लोग इजीली पहल सकते हैं तीन बोल पर 14 रन पर पहुँच गए हमारे कोहली भाई पैवेलियन से सेट होके आए है गाइस ओमर्जाई की आखरी बोल पांच बोल पर आट रन आ चुके है देखते हैं आखरी बोल पर क्या होगा शॉट ब्रो शुबमन गिल बैक फूट पंच के साथ में छे रन दो ओवर के बाद में 28 पे वन ब्रो क्या ही संदल खेट रहे शॉट है ब्रो कोहली भाई एक और 6 40 रन हो चुका है टीम इडिया का स्कोर ब्रो विराट कोहली भाई आज पैवेलियन से स्वेट होके आयो है पक्का भाई चलो भाई पावर प्ले की आखरी बोले क्या कर सकते हम लोग आउट हो सकते भाई आउट यहाँ पे यार कोहली भाई अच्छा खेलके आउट हो गए पर कोई बात नहीं अपना काम करके गए शुमन गिल्ड के लिए भी इजी सिंगल सायट डबल इजी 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 रना वाउ सुरिय कुमार याद होगे जैसा स्वाट खेला पर बाउंटरी क्लियर नहीं कर पाई संजू सेंसन गोल्डन डख हो गए भाई क्या ही करे यार इतनी अच्छी टाइमिंग तो हुई थी फिर फी गोल्डन डख रिंको सिंग मुझे पक्का मालूम है आप अच्छा खेलने वाले हो देखा मुझे मालूम था भाई रिंको भाई ने आते ही पहली बॉल पे फ्लेट चोका मार दिया वाउ क्या बोल रहा है भाई कोमेंटरी तो मैं कर रहा हूँ क्यों आया है तू सुबमन गिल कपका खेल रहा है चोका मार दे वाउ छे की चार नाइस चोका मार दिया भाई मैने बोला और सुबमन गिल ने चोका मार दिया भाई सायद वहाँ पे माइक लगा हुआ है नहीं यार ट वो फिल्टर हर बार पहुंच जाता है दो ही रन नाइस इस बार मिल गया साइच छे रन है नाइस इस ओर में पांच बोल पे 11 रन हा चुके है वाव हेलिकॉप्टर स्वाट फ्रोम दिस सुब्मन गिल्स एंड राशित खान को षकके ओर को समाब्त किया सुब्मन गिल ओन फाइर बाइ 50 के भी काफ़ी पास है सुरिया को मरियदो स्टाइल एंड एक और सिक्स त्री बेक टू बैक शीक्स पर सुब्मन गिल क्या सुब्मन गिल की इस बार पे 50 हो जाएगी हो जाएगी भाई ओवर दी कवर 6 लगा के भाई साब बहुत अच्छा कहला है शुमन गिल और उसलों भाई बहुत अच्छा कहला है कोहली भाई और रोहिद भाई उचलते हुए 24 बॉल पे 52 रन फ्रोम दी शुमन गिल क्या ही खेला है भाई पांच चक्या लगा है और गाईस दोनों के बीच में 50 के पार्टनर्सिप भी हो गई 28 बॉल पे 51 रिंकु कुमार आये और चा गये और शुमन गिल तो चाये हुए ही थे गईस पहली इनिकी आखरी ओवर है नोट आउट है एंपायर मैंने तो तुमको पेसे दिये है ना ठीक है भाई स्पाइडर मैं वाली फिल्डिंग लगा दी फिर भी हमें क्या हमें तो इजिली चोके चके मिलते रहेंगे यार छे रन मिलना चाहिए था यह शॉट छे रन बाए एक और नाइस 16 बॉल पे 28 रन पे रिंकु सिंग कमोन कमोन आखरी बॉल मार दिया यहार क्या ही किया आखरी बॉल पे कोई रन नहीं तो टेन अवर के बाद में 112 पे चार विकेट टीम इडिया की सो गाई यह है बेटिंग काड और यह है बोलिंग काड आप लोग देख सकते हो तो चलो भाई सीधा चलते है सेकेंड इनिंग पे गाईज अरस्डी पाजी आ चुके है पहला और डलने के लिए ओ भाई यह क्या सोट था रिप्ले तो देखना बनता है मतलब भाई किदर सोट खेला और किदर गया इसका रिप्ले देखो आप वाउ टो पेज लगके चोका गया वाउ बाई क्या बात है चोका भाई बाहरा के खेला मतलब समझ गया था कि यह चोका ही है छे रन भाई आखरी बॉल पे भी छक्का लगा दिया तो एक और के बाद में 19 पर कोई विकेट नहीं सेकेंड वर अभी तक आवेश ने बहुत अच्छा डाला है और ऐसा बोलते ही चोका भी डाल दिया है य यार रोक ले भाई वो क्या कर रहा है फिल्डर हाथ दिखा रहा है उसको भाई तुझे पकड़ना चाहिए यह चोका भाई क्यां ही बोले हम लोग यार स्लीप होती तो आउट होता यह बहारा के एक और बार खेलेगा क्यां आउट होने वाला है तू नहीं होगा कोई बात वाइव भाई सिंगल भी नहीं दूँगा अक्सर पटेल डालेंगे फावर प्ले के बाद का पहला ओवर और पहला six भी नहीं पहला चोका भी खा लिया पहली बोल पे आज़ाओ भई कुलदी भाई आफ ही विकेड ले सकते हो catch it मैंने बोला था बाई मैंने बोला था कुल्दी प्यादयू भीans विकेट ले सकते हो और क्या ही सांदर catch वहाँ पे वाँ ब्रो कुल्दी प्यादयू ने पहली विकेट ले ली आड़े ही हुआ कुल्दी प्यादयू उपी बोलते 5 बोल, 5 रन और एक विकेट कुल दी प्यादो ओपी बॉलिंग केसे सॉट केला भई ये केसे खेल सकता है आखरी बोल पे चोका नाइस शॉट बट एकी रन मिलेगा अर्षदिक पाजी के हाथ में बोल भई ये केसे खेल रहा है मतलब भई कुछ भी मतलब गुगली बोल को ऐसे खेल दिया गाइस 11 बोल पे 26 रन चाहिए देखते है भई वाव डिफेंस किया क्या बात है अब भी भी डिफेंस कर रहे है भई क्या चाहिए इनको जीतना नहीं है क्या उके केच ब्रू एक ओर सांदर केच 90 पे दुसरी विकेट चले गई है इबराहिम जादरान भी आउट अरस्दिप सिंग को दुसरी विकेट मिल गई बहुत अची बोल थी लेट्स गो गाइस आखरी अवर पे 22 रन चाहिए और आखरी अवर डालेंगे आवेश खान एक ओर डिफेंस नहीं जितना ऐसा है दिसको मुझे ऐसा लग रहा है फाइनल येक अच्छा सोंट खेला बट सीधा फिल्डर के हाथ में चलो भाई मैच की आखरी बोल अफगानिस्तान की टिम जीत तो नहीं सकती है पर देखते क्या होता है वाउ एक भी शॉट हवा में नहीं खेला आखरी अवर पे क्या बात है ये गेम भाई क्या ही कोडिंग कर दिया इंडिया वन बाई 17 रंस बहुत ही इसली हम लोग जीत गए और उचलो भाई और उचलो वो तो अफगानिस्तान के बेर्स्वेन अच्छे से नहीं खेल रहे थे वरना भाई हमें पता चल जाता यह है स्कोर कार्ड आप लोग देख लेना और प्लेयर ओप दमेच कौन बनाया है शुबमन गिल 50 बनायी थी तो ओबियसली वई होंगे नाइस वाई बहुत अच्छा खेल गए आज के इस वीडियो में बस इतना ही अगर यह वीडियो आपको उच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो के लिए मैं लाइक गोल रखता हूँ 30 लाइस का प्लीज 30 लाइस कर देना तो आप भाई मिलेंगे आपको उगली वीडियो में तब तक के लिए जाई हिंद जाई बारात